नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो filmi Opinion. तो आज हम रिव्यू करेंगे बॉलीवुड की लेटेस्ट मूवी जो amazonprime में रिलीज हुई है, शेरशाह, उसकी। और जैसे कि आप सब जानते हो 1999 कारगिल वॉर हीरो विक्रम बत्रा की लाइफ के ऊपर बना हुआ ये बायोपिक है और जहां पे मेन लीड कैरेक्टर जो है वो प्ले कर रहे हैं siddharthmalhotra। और इस फिल्म की देखिए प्लॉट अगर कहें तो ये बेसिकली उनकी लाइफ के ऊपर दिखाई गई है, जहाँ पे वो कॉलेज स्टूडेंट थे, वहाँ से उनको आर्मी में ज्वाइन करने का एक नशा चढ़ा और उसके बाद वो आर्मी ऑफिसर बने और एकदम दिलेरी के साथ एक लड़ाई उन्होंने लड़ी और इंडिया को 1999 कारगिल वॉर में जो है विजय दिलाई। तो ये बेसिकली कहानी का प्लॉट है, इसमें कुछ अलग कुछ दिखाने का जगह है नहीं, तो सिर्फ यही चीज़ दिखाया गया है। और साथ में अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो siddharthmalhotra विक्रम बत्रा के कैरेक्टर में खरे उतरे हैं, बहुत ज़्यादा बहुत बढ़िया उन्होंने एक्टिंग की है। और साथ ही में जो है Kiara Advani, उनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी नेचुरल और काफ़ी रियलिस्टिक लगा। साथ ही में दो चार बाकी जितने भी कैरेक्टर्स हैं आर्मी में जितने भी कैरेक्टर्स दिखाए गए हैं, जैसे शिव पंडित हो गए, सताफ फिगर भी थे, वो भी रिजनेबल थे। अब दोस्तों बात करते हैं पॉजिटिव्स की और नेगेटिव्स की। तो पहला पॉजिटिव जो मुझे इस पर्टिकुलर फिल्म के अंदर में लगा वो है कि siddharthmalhotra 2.0, क्योंकि siddharthmalhotra ने आज तक अभी तक जितना भी फिल्म्स उन्होंने की है शायद उनको एक्टिंग करने का ऐसा मौका पहले कभी मिला नहीं था। तो ये पर्टिकुलर कैरेक्टर में उनका जो लाइफ का दो फेज है, जो टीनेज वाला फेज जहाँ पे वो कॉलेज में रोमांस करते हुए दिखते हैं, थोड़ा शाहरुख से इंस्पायर्ड ड्रेसिंग और लुक्स होते हुए दिखते हैं, तो उसमें भी उन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया। और जब वो एक रिस्पॉन्सिबल आर्मी ऑफिसर का कैरेक्टर प्ले कर रहे थे उसमें भी उन्होंने काफ़ी ही अच्छा काम किया है। दोस्तों इसका जो दूसरा पॉजिटिव पॉइंट इस फिल्म का मुझे लगा कि इसमें कुछ चीज़ें जो है एकदम रियलिस्टिक रखा गया है, जैसे डायलॉग्स, मेजर डायलॉग्स जो है वो पंजाबी में रखा गया है। जैसे कि आ, उनके साथ उनकी मंगेतर की जो रोमांस वाली जो जो सिचुएशंस है उसमें ज़्यादातर डायलॉग्स जो है वो पंजाबी में है, just to give you the original flavour. साथ ही में गाना जो भी चार पांच गाने हैं उसमें से जो है तीन चार गाने हैं जो पंजाबी में आ, आपका लिखा गया है। तो ये एक्चुअली एस्टेब्लिश करता है कि कहानी में ओरिजिनलिटी रखने के लिए मेकर्स ने इसमें बहुत मेहनत की है और चीज़ों को नॉर्मल सा रखा है, रियलिस्टिक सा रखा है। दोस्तों अगर नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो पहले आपको बताना चाहूँगा कि इस फिल्म को देखते हुए मेरे दिमाग में कुछ सवाल जो है वो पैदा हुआ है। देखिए पहली बात जो है, विक्रम बत्रा जैसे इस फिल्म के अंदर में दिखाया जा रहा है, मैं किसी को डिसरिस्पेक्ट करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, इस फिल्म के अंदर में जैसे दिखाया दिखाया जा रहा है कि उनका कैरेक्टर बचपन से जो है वो taking unnecessary risk, calculative risk वो लाइफ में लेते ही नहीं थे, अननेसेसरी रिस्क लेते थे। मान लीजिए अपने उम्र से बड़े जो है बच्चे उनसे उनके साथ लड़ना एक छोटी सी क्रिकेट बॉल के लिए, या फिर मान लीजिए अपना सीनियर का बात ना सुनना इनिशियल स्टेज में, उनको मान लीजिए कोई भी ऐसा सिचुएशन हो जहां पे उनको प्रोटेक्शन लेके जाना चाहिए था वहां पे नहीं लेना, या फिर मान लीजिए एकदम आखिर का जो जंग है जहां पे उनका पूरा बैटलियन उनको सपोर्ट कर रहे थे, शायद एक अनकैलकुलेटिव रिस्क उन्होंने लिया जो शायद दूसरा तरीके से लिया जा सकता है और उनका जान जो है उन्होंने गंवा दिया। तो दोस्तों मेरा सवाल ये है, क्या आर्मी ऑफिसर्स इतने इम्पल्सिव होते हैं अपनी लाइफ में? तो ये मेरा पहला जो चीज़ मुझे नेगेटिव लगा इस फिल्म के अंदर में जो शोकेस की गई है। दूसरा चीज़ जो मुझे लगा कि पाकिस्तानी आर्मी जो एक्चुअली बताया जाता है 99 वॉर सबसे टफेस्ट वॉर जो है इंडिया ने जीता था, तो उसमें पाकिस्तान बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज था, उसका जो स्ट्रैटेजी था बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइज थे। यहाँ पे सिर्फ एक सीन में पाकिस्तान का गवर्नमेंट को दिखाया गया जो सिर्फ एक झंडा उठा के मैप के अंदर में इंडिया के ऊपर रख, रख के बोलते हैं कश्मीर हमारा है, बस। उसके बाद से कोई भी स्ट्रैटेजी कुछ भी नहीं बनाया गया है। सिर्फ जैसे लग रहा है कि कोई ऐसे जो आतंकवादी जो होता है ना, कोई कब्जा कर लेता है जिस जगह पे, सिर्फ वैसा लग रहा है। वॉर के टाइम में कोई है जो एक आपका ड्रेस उनका जो है, कोई ने किसी ने एक येलो कलर का जैकेट पहना हुआ है, कोई एक दूसरा कलर का ड्रेस पहना हुआ है, और किसी ने एक जो है आपका बोल सकते हो एक कुर्ता पजामा पहना हुआ है। तो ऐसा तो ऑर्गेनाइज्ड डिसऑर्गेनाइज्ड होते नहीं है आर्मी लोग नॉर्मली, चाहे वो इंडिया के हो चाहे वो कहीं के भी हो। लेकिन थोड़ा इसमें जो है चीज़ों को थोड़ा अच्छे तरीके से थोड़ा रिसर्च करके इसको दिखाना चाहिए था। ये मुझे एक लूप होल्स लगा। तीसरा जो है देखिए, ये बहुत वाइटल कुछ चीज़ों में इसने टच किया है, जैसे कश्मीर में क-, हमारे इंडिया के जो सोल्जर्स है और कश्मीर में रहने वाले जो इंडियंस है उनके साथ जो रिलेशन है, उनके साथ दोनों का संपर्क में जो मतलब आप बोल सकते हो जो तनाव है, वो तनाव को टच किया गया है लेकिन उसको एक्सप्लोर नहीं किया गया है। उसके बाद मान लीजिए पाकिस्तान आर्मी ने जब उनके डेड बॉडीज़ को लेना, लेना, लेने के लिए मना कर दिया, ये बहुत एक बड़ा सेंसिटिव इशू बन गया था, ह्यूमन राइट्स का भी एक बहुत बड़ा इशू बन गया था, उसको सिर्फ एक छोटा सा टच किया गया लेकिन उसके ऊपर और बात नहीं किया गया। तो ऐसे छोटे-छोटे बातें हैं जिसको एक्सप्लोर किया जा सकता है लेकिन यहाँ पे किया नहीं गया है। दोस्तों 2 घंटा 14 मिनट का मूवी है, 2 घंटा 14 मिनट निकल जाएगा लेकिन आपको लगेगा कि ये मूवी में बहुत कुछ बोलना चाहिए था लेकिन वो बोल नहीं पाया। तो दोस्तों यही था मेरा बेसिकली शेरशाह मूवी की रिव्यू। अगर मेरा कहना आप मानते हो तो मैं इसको कहूँगा कि वन टाइम वॉच आप देख सकते हो। स्वतंत्रता दिवस का जो अवसर है आपको थोड़ा अच्छा लगेगा उस टाइम में, इंडिया का झंडा जो है लहराता हुआ आपको दिखेगा। बस इसके अलावा आप इस मूवी से बहुत ज़्यादा प्रेरित जो है वो नहीं हो सकते हो, ये मेरा मानना है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा है तो ये वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।